अगेन आप सभी लोगों को में लायो एक ऐसे स्टोर्स में जहां पे जिनका नाम जो है नाम आते ही सभी लोग जान जाते यार कुछ ना कुछ तो डिफरेंट मुझे मिलने ही वारा या फिर कुछ ना कुछ ऐसी चीजे मिलेगी जो आपने देखा होगा या फिर सपने में रिपीट से है जह जो है यह सेलेशzub है यह आप पूरा कंसेंट्रेशन ऊसी आप देख सकते हो कि सब न पैना सब एक बार चएट दूसरी बार रिपीट नहीं होता है उसकी दिजाइन मौरोपली हो जाते हैं कि वह डिजाइन सिर्फ उसके लिए भनी है तो आज ब्राइड का जो दिन होता है जब उसका साधी का दिन होता है तो उसकी दुनिया में इसकी लाइफ में वह दीन का बहुत इंपोर्टन्स रहेता है वह स्पेशल डे तो और स्पेशल बनाने के लिए कि हमारी ज्वैलरी बिना वह बन नहीं सकता है तो हम उसके बहुत सेंसिट्व रहते हैं वह डेजाइनिंग के बारे में हर साल हम कुछ-न नया लेके आते हैं इस सब्स्क्राइब हम ने कुछ को देख ऑई हैं सबने ब्स पोल की का इंडिया की बेस्डिएंगर है वह रखते हैं और जैसे मैंने बता है वैसे वन सिट सोल तो वह खुझ की डिजाइन हो जाती है तो आज सुरत की जनता के तो ही सुरत की जनता का तो प्रेम लेकिन अल ओवर इंडिया से जिसको अच्छी ब्राइडल जो लेडिये वह हमेर यहां आते हैं और वह सटीस्पाइड हो जाती है तो हमारा एक शद्बागी है कि हम वह कर सकते हैं थैंक यू सब लेकिन आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि आप ज्यादा प्रेहना दे रहे हो फिमेल्स को क्योंकि लोग तो पहले ही सोचते कि जो मैं पहनूं वो और कोई ना पहन है और किसी के पास गलती से भी ना च अब बहुत पहले हैं और कि आप लोगों के लिए सी उनिक चीज़ें जो इक बार अगर आपने परचस कर ली तो किसी और के साथ में और किसी और के पास रही डिजाइन नहीं जाएगी और यह सब जो बीटीफुल मॉडल से आप इंको भी इस बार में पूछ लेते हैं मैं तो बोलता हूं कि मेरा ओर्नामेंट से मेरा तो हर चीद मेरे हाथ से हमरे डिजाइन किया सिलक किया हुआ है मेरे को अच्छा लगेगा लेकिन जब यह बीटिफुल लेडी बोलेगे कि नहीं औरनामेंट कैसा है तब ही उसका वैलिग होगा बिल्कुल सही है तो एक आपको कैसे लगी बहुत ही ज़्यादा एंटिक है और सबसे डिफरेंट है इनकी मैंने सारी जुल्री देखी पर यहां पर कुछ अलग ही है एंटिक कालेक्शन से मतलब फीमेल जो है यूनिक पर ही जाते हैं आपको कैसा लगता है जब आपके लिए ही स्पेशल बना हो इस केसा लगा भी ब्यूर्द रुट है कांतिलाल इन ब्रदर्स को कहन नहीं जानताओ टा मैं मुंबबाइ से हूं अई सबसे एक नई चीज लेकि मैंने कांतिलाल इन ब्रदर्स की कि अभी सूरत वाले लोगों को यह पीस जानना पड़ेगा थी उन्होंने साह दिजिएस ले के पेश की और बहुत ही बकाईता उन्हें चोटी चीजों का ध्यान रखा है और लॉव साउच जोटी आप भी पसंगे उनीक कुल अगर आपने कोई क्रेटिव डिजाइन तो प्लीज करते हैं तो प्लीज करते हैं तो प्लीज बुकिंग करते हैं क्योंकि नेक्स तो मिलने वाले हैं अगर आपको सिंगल पीस चाहिए क्रेटिव चीज चाहिए तो जरूर के लिए ही बनाओगा थाइंक्यू लेकिन आपको यहां पे जरूर रहना होगा और कुछ चीज और श्रूर ना चाहूं ही यह जो हुशार रभाई जो है वो प्लीज सब्सक्राइब के लिए तो उसके बारे में मैं आपसे जाएना चाहूंगी ऐसा होता है कि जरूरी सब लोग का एक विकेंड होता है सटेड़ संडे तो वह माहौल यह जो में एक्जिबिशन रखते हैं वह जस्ट डिस्प्ले के लिए होता है कि हरेक्ट जो जवेलर सब इसके वहां साधी है तो वह लोग अपनी देखना शुरू करेंगे कि मेरे कौन सी दुकान पर या किस तरह का ओर्नामेंट्स लेना है त तो अगर आपके यहां को अच्छा फंक्शन है और को ज्वेलरी बना लेना का मूड भी है या नहीं भी है लेकिन एक बार ज्वेलरी की देखने के लिए आप ज़रूर सूरत ज्वेलरी शो में आए और आपका जो भी फ्यूचर में जो भी प्रशंगे उसके लिए जो भी टाइम दे पाते हैं वो तो इसलिए आमने स्पेशिली सुबह ग्यारत से रात को ग्यारत खल अमरा ज्वेलरी शो शुरू रहेगा तो मैं सब जनता को और सब जो दाखिना के चाहा को अगर एक बार आप सूरत ज्वेलरी शो का विजिट 100% कीजिए अगर आपने मिस कर दिय तो आप बहुत पूश कर सते हों तैंकि ना जाए और दो तारिक तक चलेगा मौनिक 11 तू 8 प्याम तक तो जरू बढ़ाएं तो आप ज़रू से यहां पर विजित करिए यह एक्जिबिशन जिट तीन दिन के लिए है आज जुड़ू है और दो तारिक तक चलेगा मौनिक 11 करा। कर दो जरू बढ़ा ।